हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल @OnlineStudy में। दोस्तों आज हम बिहार एसएससी के आठवें टेस्ट सीरीज का प्रैक्टिस करेंगे। दोस्तों अगर इस सेशन में आप पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज का जो सेशन है बिना देरी किए हुए स्टार्ट करते हैं। आज का जो सेशन है दोस्तों, जो सेशन का पहला क्वेश्चन है कि दुनिया की सबसे महंगी करेंसी जो है कौन से देश की है। दुनिया की सबसे जो महंगी करेंसी है कौन से देश की है? तो दोस्तों आपका जो कुवैती दिनार दुनिया की सबसे महंगी करेंसी है। अगला, अगले जो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि भारतीय योजना के संदर्भ में, भारतीय योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर क्या कीजिए, विचार कीजिए कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना ने भारी उद्योगों की स्थापना पर बल दिया था और तीन तृतीय पंचवर्षीय योजना ने औद्योगिकरण की रणनीति के रूप में आयात प्रतिस्थापन की अवधारणा को क्या किया था, प्रारंभ किया गया था। तो दोस्तों आपका जो पहला और दूसरा है बिल्कुल सही कि द्वितीय पंचवर्षीय जो हुआ था उस समय भारी उद्योगों की स्थापना पर बल दिया गया था और तृतीय जो पंचवर्षीय योजना था उसमें जो औद्योगिकरण की रणनीति के रूप में आयात प्रतिस्थापन अवधारणा को क्या किया था, प्रारंभ किया था। तो आपका पहला जो और दूसरा है बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि पंचायती राज से संबंधित, पंचायती राज से संबंधित निम्नलिखित कथनों में जो है कौन सही नहीं है। कि पंचायती, पंचायती राज्य से संबंधित निम्नलिखित में कौन सा कथन जो आपका सही नहीं है? तो दोस्तों तिहत्तरवीं संविधान संशोधन द्वारा पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी नहीं हुआ था। जो पंचायती राज था वो तिहत्तरवां संशोधन पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ तिरानवे से प्रभावी नहीं हुआ था। तो आपका ऑप्शन बी जो है करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि तिलहन की जो फसल है, तिलहन की फसल के संबंध में नीचे दिए कथनों पर विचार कीजिए। तिलहन की फसल के लिए संबंध में दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। तो तिलहन का जो फसल होता है इनका उपयोग खाद्य पदार्थों के रूप में तथा प्रसाधन उद्योग में कच्चे माल के रूप में किया जाता है। तिल उत्तरी भारत में खरीफ की फसल है, दक्षिणी भारत में रबी की फसल है। तो दोस्तों आपका जो दूसरा और तीसरा है डी नंबर जो आपका ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है कि इसका उपयोग जो है खाद्य पदार्थ के रूप में तथा प्रसाधन उद्योग में कच्चे माल के रूप में किसका प्रयोग करते हैं, तिलहन का प्रयोग करते हैं। और तिल जो है उत्तरी भारत में खरीफ की फसल है। तिल जो है तिलहन जिसे हम कहेंगे वो खरीफ, खरीफ की फसल है कहाँ पे, उत्तरी भारत में, तथा दक्षिणी भारत में ये जो है रबी की फसल है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि steel authority of India limited, steel authority of India SAIL के जो नए अध्यक्ष बने वो कौन बने हैं? दोस्तों आपका जो क्वेश्चन है कि steel authority of limited, steel authority of India limited के जो नए अध्यक्ष है वो आपका अमरेंद्र प्रकाश है। कौन है? अमरेंदु प्रकाश जो है steel authority of India limited के नए अध्यक्ष के रूप में इसको नियुक्त किया गया। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि भारतीय संविधान नागरिकों जो है, भारतीय संविधान नागरिकों को कितने प्रकार की मौलिक अधिकार जो है प्रदान करता है? कि भारतीय संविधान जो है नागरिकों को कितने प्रकार की मौलिक अधिकार प्रदान करता है? तो दोस्तों छह प्रकार की भारतीय संविधान जो है नागरिकों को छह प्रकार की मौलिक प्रावधान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि किस, किस भारतीय जलप्रपात में राजा रानी किस भारतीय जलप्रपात में राजा रानी रॉकेट और रोरर नामक चार अलग अलग झरने हैं? कि किस भारतीय जलप्रपात में राजा रानी रॉकेट और रोसर नामक जो है चार अलग अलग झरने हैं? तो आपका जो जोग है जलप्रपात उसमें दोस्तों आपका राजा रानी रॉकेट और रोरर नामक चार अलग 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 झरने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि पूरा पाषाण काल में लोग कहाँ रहते थे? जो पूरा पाषाण काल थे वहाँ जो है कहाँ लोग रहते थे? पूरा पाषाण काल में जो लोग रहते थे पहाड़ की कंदराओं में पूरा पाषाण काल में रहते थे। पहाड़ की कंदराओं में पूरा पाषाण काल में लोग रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि संसार का सबसे बड़ा जो डेल्टा है कौन सी बनाती है, कौन सी नदी बनाती है? संसार में सबसे बड़ी जो डेल्टा बनाती है वो आपका गंगा नदी बनाती है। संसार में सबसे बड़ी डेल्टा जो आपका गंगा नदी बनाती है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि बैडमिंटन का जो नेट होता है ज़मीन से कितनी ऊंचाई पर रहता है? बैडमिंटन का जो नेट होता है ज़मीन से कितनी ऊंचाई पर रहता है? तो बैडमिंटन का नेट एक पॉइंट पचपन मीटर से ऊंचाई पर रहता है, एक पॉइंट पचपन मीटर की ऊंचाई पर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित कथनों में कौन सा जो आपका दोस्तों सही है? निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन जो आपका सही है? निम्नलिखित में कौन सा कथन आपका सही है? तो भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। भारत एक क्या है? भारत एक संसदात्मक प्रजातंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि मर्रे डार्लिंग नदी जो है, मर्ले मर्रे डार्लिंग नदी बेसिन निम्न में से किस देश में है? कि मर्रे डार्लिंग नदी जो है बेसिन जो है निम्न में से किस देश की नदी है, किस देश में है? तो ऑस्ट्रेलिया में दोस्तों आपका मर्रे डार्लिंग नदी बेसिन नाम की एक नदी है, कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि संविधान के किस अनुच्छेद में, संविधान के किस अनुच्छेद में राज्यों द्वारा प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दिया जाने का प्रावधान है? कि संविधान के किस आर्टिकल में राज्यों द्वारा जो प्राथमिक शिक्षा होता है मातृभाषा में दिए जाने का, जो अपना राज्य का मातृभाषा उसमें उसको दिए जाने का प्रावधान है। तो 350 का ए में कहता है कि संविधान में जो राज्यों द्वारा अपना भाषा होता है उसको ही अपनी मातृभाषा में शिक्षा देने का प्रावधान है 350 का ए में। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि विश्व में सर्वप्रथम विधि संहिता जो बनाने वाला राज्य था वो कौन था? कि विश्व में सब सर्वप्रथम विधि संहिता बनाने वाला राज्य था हम्मुराबी राज था। कौन था? हम्मुराबी। विश्व में सर्वप्रथम विधि संहिता बनाने वाला जो राजा था हम्मुराबी था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्न में से, निम्न में से या निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति लगातार दो कार्यकाल कार्यकाल के दौरान राष्ट्रपति पद पर रहे। निम्नलिखित में कौन सा ऐसे राष्ट्रपति है जो लगातार दो कार्यकाल के दौरान राष्ट्रपति पद पर बने रहे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है लगातार दो कार्यकाल के दौरान जो है राष्ट्रपति पद पर बने रहे थे, जो हमारे बिहार के हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि गुलाबों की लड़ाई हुई थी कहाँ पे? गुलाबों की जो लड़ाई हुई थी आपका दोस्तों इंग्लैंड में हुआ था। गुलाबों की लड़ाई कहाँ पे हुई थी? इंग्लैंड में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि बुकर सम्मान जो होता है, बुकर सम्मान ने, बुकर सम्मान से सम्मानित प्रथम भारतीय जो महिला थी आपकी कौन थी? कि बुकर सम्मान ने सम्मान से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला आपका अरुंधति थी। अनु अरुंधति जो रहा है वो बुकर सम्मान से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का जो मुख्यालय आपका कहाँ पे है? जेनेवा में। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ का दोस्तों आपका जो मुख्यालय कहाँ पे है? जेनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि दिल्ली समझौता के दौरान, दिल्ली समझौता के दौरान ब्रिटिश भारत का जो वायसराय था वो कौन था? दिल्ली समझौता जब हो रहा था उस समय ब्रिटिश भारत का जो वायसराय था आपका कौन था? लॉर्ड इरविन था। कौन था? दिल्ली समझौता के दौरान ब्रिटिश भारत का जो वायसराय था दोस्तों आपका लॉर्ड इरविन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि रूस का, रूस का जो मिनिस्टर है किसे कहा जाता है? तो दोस्तों रूस का मिनिस्टर जो है इवानोवो को कहते हैं। किसको कहते हैं? इवानोवो को रूस का मिनिस्टर कहते हैं। इवानोवो को रूस का मिनिस्टर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि मानचित्र में जो नीले रंग का प्रयोग होता है किसके लिए होता है? कि मानचित्र में नीले रंग का जो प्रयोग होता है दोस्तों नदी को दिखाने के लिए या प्रदर्शित करने के लिए होता है। मानचित्र में जो नीले रंग होता है किसके प्रदर्शन में होता है? तो दोस्तों नदी के प्रदर्शन में होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित अभिलेखों में किसमें जो है कालिदास का नाम मिलता है? आपका जो क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित अभिलेखों में किसमें जो है कालिदास का नाम मिलता है? तो दोस्तों आपका जो एलहोल अभिलेख है उसमें कालिदास का नाम मिलता है। एलहोल अभिलेख में कालिदास का नाम मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि वाकर कप का संबंध किससे खेल से है? वाकर कप का खेल जो आपका संबंध गोल्फ से है। वाकर कप का संबंध जो आपका गोल्फ से है, किससे है? गोल्फ खेल से है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ, मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ, मुझे राजा और राजकुमारों में विश्वास नहीं है, यह जो वक्तव्य है किसने किया था? मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी गणतंत्रवादी हूँ, मुझे राजा और राजकुमारों में विश्वास नहीं है, यह जो वक्तव्य है संबंधित है किसने कहा था? यह दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने कहा था। किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने कहा था कि मैं एक समाजवादी और गणतंत्रवादी हूँ, मुझे राजा और राजकुमारों में विश्वास नहीं है, यह जो वक्तव्य है किसका है? जवाहरलाल नेहरू का है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि भारत में जो बेरोजगारी का प्रमुख कारण है वो आपका क्या है? कि भारत में बेरोजगारी का जो प्रमुख कारण है कि जनसंख्या में तीव्र वृद्धि हुई है। जनसंख्या में तीव्र होने के कारण भारत में बेरोजगारी का प्रमुख कारण है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था यानी कि टोकन करेंसी जो है किसने लागू किया था? सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था जो है किसने लागू किया था? दोस्तों आपका एमबीटी मोहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा व्यवस्था को क्या किया था? लागू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि बाजार नियंत्रण प्रणाली भी किसने, बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने किया था, अपनाई थी? बाजार नियंत्रण जो प्रणाली होता है किसने अपनाई थी? तो अला, अलाउद्दीन जो खिलजी थी, अलाउद्दीन खिलजी जो थे उसने बाजार नियंत्रण पहली जो है बाजार नियंत्रण नीति पहली बार अपनाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा क्षेत्र जो है टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है? निम्नलिखित में कौन सा क्षेत्र जो है टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है। तो आपका नीलगिरी पहाड़ियाँ जो है टोडा जनजाति का मूल निवास स्थान है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग जो है किसके शासनकाल में हुआ था? हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग जो है किसके शासनकाल में हुआ था? तो दोस्तों हिंदी साहित्य का जो स्वर्ण युग हुआ था वो अकबर के शासनकाल में हुआ था। तो दोस्तों हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग किसे कहेंगे? अकबर को कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बिहार की कुल जनसंख्या का, बिहार की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग जो है कृषि पर आश्रित है? बिहार की कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत भाग जो है आपका कृषि पर आश्रित है? तो दोस्तों बिहार की कुल जनसंख्या का सतहत्तर, सेवेंटी सेवन परसेंट जो है वो आपका कृषि पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्न में से किस एक्ट के द्वारा भारत के वायसराय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान करती है? कि निम्न में से, कि निम्न में से किस एक्ट के द्वारा जो है भारत के वायसराय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है? तो दोस्तों आपका जो इंडियन काउंसिल एक्ट होता है उसी, उसी, उसी के द्वारा दोस्तों भारत के वायसराय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है इंडियन, इंडियन काउंसिल एक्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का चार्टर जो है किसने प्रदान किया है? कि अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का जो चार्टर है किसने प्रदान किया, किया गया है? तो महारानी जो एलिजाबेथ प्रथम है उसको जो है भारत में इस अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी जो है भारत को, अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार करने का चार्टर जो प्रदान किया है किसने किया था? महारानी एलिजाबेथ प्रथम ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि म्यांमार जो है कब आज़ाद हुआ था? तो दोस्तों म्यांमार जो है 4 जनवरी 1948 को आज़ाद हुआ था। म्यांमार जो था कब आज़ाद हुआ था? 4 जनवरी 1948 ईस्वी को आज़ाद हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारत वर्ष में लॉर्ड कॉर्नविलास, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कौन सी जो प्रथा प्रारंभ की थी? भारतवर्ष में जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस ने कौन सी जो है प्रथा आरंभ की थी? तो अस्थायी बंदोबस्त की जो प्रथा है किसने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ऐसा प्रथा जो है प्रारंभ की थी अस्थायी बंदोबस्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि बंगाल का प्रथम जो गवर्नर जनरल था वो आपका कौन था? बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल जो था आपका वॉरेन हेस्टिंग था। बंगाल का जो प्रथम गवर्नर जनरल था वो आपका वॉरेन हेस्टिंग था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सती प्रथा दोस्तों, सती प्रथा जो है किसके अंतर्गत समाप्त की गई थी? सती प्रथा जो है बंगाल अधिनियम के द्वारा, बंगाल अधिनियम के द्वारा समाप्त की गई थी। सती प्रथा जो है किसके द्वारा यानी कि किसके अंतर्गत समाप्त की गई थी? तो बंगाल अधिनियम के द्वारा सती प्रथा को अंत किया गया था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि मई 2023 में, मई 2023 में इसरो के द्वारा कौन सा नाभिक उपग्रह को सफलतापूर्वक लॉन्च कर जियो, जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में स्थापित किया गया था? तो कौन सा नाभिक उपग्रह को जो है जियो सफलतापूर्वक जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर जो है ऑर्बिट में स्थानांतरित यानी कि ऑर्बिट में स्थापित किया गया था? तो N B S zero one को दोस्तों आपको लॉन्च कर जियो सिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में स्थापित किया गया था। तो आपका ऑप्शन बी जो है करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्न में से कौन जो आपका संविधानेतर संस्था। निम्न में से कौन सा दोस्तों आपका संविधानेतर संस्था है? तो आपका नीति आयोग जो है संविधानेतर संस्था है। नीति आयोग जो है कैसा संस्था है? संविधानेतर संस्था, संस्था है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि बिपिन चंद्र पाल जो है, बिपिन चंद्र पाल अपने राजनीतिक जीवन के प्रारंभ में निम्नलिखित में से क्या थे? बिपिन चंद्र पाल जो थे अपने राजनीतिक जीवन के प्रारंभ में, यानी कि अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत में वो क्या थे? तो दोस्तों वो पहले क्या थे? उदारवादी थे। क्या थे? उदारवादी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि सितंबर 2023 में, सितंबर 2023 में किस भारतीय को पैंसठवां, पैंसठवां रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया था? तो डॉक्टर, डॉक्टर आर रवि कन्नन जो था उसे सितंबर 2023 में पैंसठवां रमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि पंचानवे अकादमी पुरस्कारों में, पंचानवे अकादमी पुरस्कारों में किस भारतीय फिल्म में सर्वश्रेष्ठ, सर्वश्रेष्ठ वृत्त चित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार जो है 2023 जीता था? कि पंचानवे अकादमी पुरस्कारों में किस भारतीय फिल्म में सर्वश्रेष्ठ वृत्त चित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार 2023 जीता था? तो दोस्तों the elephant we sperm जो फिल्म था उसमें दोस्तों पंचानवे अकादमी पुरस्कारों में भारतीय फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ जो है वृत्तचित्र लघु फिल्म श्रेणी में ऑस्कर पुरस्कार जो है जीता था। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि इंडिया एसोसिएशन की स्थापना जो है किसने किया था? इंडिया एसोसिएशन की स्थापना सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। इंडिया एसोसिएशन की स्थापना जो है सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित देशों की मुद्राओं में, निम्नलिखित देशों की मुद्राओं के संदर्भ में गलत जो आपका विकल्प है उसको चुनिए। निम्नलिखित देशों की मुद्राओं के संदर्भ में गलत विकल्प को चुने। तो दोस्तों आपका ग्रेट ब्रिटेन यूरो जो है आपका ये गलत, गलत विकल्प है, जबकि ताइवान का डॉलर है, इटली का यूरो है, मॉरिशस का रुपया है, लेकिन ग्रेटेन, ग्रेट ब्रिटेन, ब्रिटेन का यूरो आपका नहीं है। तो आपका ऑप्शन के क्वेश्चन के अनुसार सी जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि जून 2023 को भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में भारतीय फुटबॉल टीम ने किस देश को हराकर इंटर इंटर जो है कॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप टूर्नामेंट जीता था? जून, जून 2023 को भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में भारतीय फुटबॉल टीम ने किस देश को हराकर inter continental football cup tournament जीता था? तो दोस्तों आपका लेबनान जो देश है, लेबनान देश ने उसी ने उसी देश को हराकर इंटर कॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप जो है टूर्नामेंट जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि एतमाद उद्दौला का मकबरा जो है, एतमाद उद्दौला का जो मकबरा आपका किससे संबंधित है? तो दोस्तों जहांगीर का जो मकबरा है वो एतमाद उद्दौला का मकबरा से, एतमाद उद्दौला का मकबरा संबंधित है किससे? जहांगीर से संबंधित है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि to a hunger free world पुस्तक के लेखक, to a hunger free world के पुस्तक के लेखक जो है एस एस स्वामीनाथन है। To a hunger free world पुस्तक के लेखक जो है कौन है? एस एस स्वामीनाथन है। एम एस स्वामीनाथन जो है एस एम स्वामीनाथन जो है वो दोस्तों आपका हरित क्रांति के जनक भी एस एम स्वामीनाथन को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारत के महान जो ज्योतिषा ज्योतिषाचार्य आर्यभट्ट का बिहार के किस नगर से गहरा संबंध है? भारत के जो महान ज्योतिषाचार्य आर्यभट्ट का बिहार के किस नगर से गहरा संबंध है? तो दोस्तों आपका जो पाटलिपुत्र है, पाटलिपुत्र का पाटलिपुत्र जो है भारत के महान ज्योतिषाचार्य आर्यभट्ट का संबंध किससे है? पाटलिपुत्र से है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि हिटलर हिटलर की किस देश पर आक्रमण के पर, परिणाम स्वरूप जो द्वितीय विश्व युद्ध जो है आरंभ हुआ था। हिटलर ने किस देश पर आक्रमण के परिणाम स्वरूप जो है द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ था? तो हिटलर ने जो है पोलैंड पर आक्रमण के समय जो है द्वितीय विश्व युद्ध क्या हुआ था, शुरू हुआ था। दूसरी द्वितीय जो विश्व युद्ध हुआ था दोस्तों आपका उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर 1945 के बीच में हुआ था द्वितीय विश्व युद्ध। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि अगस्त 2023 में लावारिस जमा का पता लगाने के लिए अगस्त 2023 में लावारिस जमा का पता लगाने के लिए उद्गम पोर्टल को किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? कि उन आपका जो क्वेश्चन है कि अगस्त 2023 में लावारिस जमा का पता लगाने के लिए उद्गम उद्गम जो पोर्टल है किसके द्वारा लॉन्च किया गया था? तो उद्गम पोर्टल जो है आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया था। कौन सा पोर्टल? उद्गम पोर्टल आपका लॉन्च किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि तेईस अगस्त 2023 को तेईस अगस्त 2023 को किस भारतीय खिलाड़ी को भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया गया है? कि तेईस अगस्त 2023 को किस भारतीय खिलाड़ी को भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों आपका जो सचिन तेंदुलकर है, जिसे क्रिकेट का पितामह कहा जाता है, उसको जो दोस्तों तेईस अगस्त 2023 को भारतीय खिलाड़ी को भारतीय निर्वाचन आयोग द्वारा राष्ट्रीय आइकन नियुक्त किया गया है, किसको? सचिन तेंदुलकर को। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि शक्ति का जो बीमीय सूत्र होता है वो दोस्तों आपका क्या होता है? तो दोस्तों पावर बराबर आपका जो फार्मूला होता है force by area, force by area और फोर्स का आपका जो होता है M L T inverse two, M L T inverse two और एरिया का एल स्क्वायर। तो दोस्तों एक एल से एक एल कैंसिल कर दिए, उसके बाद ऊपर जाएगा एल तो M L inverse T inverse two. तो दोस्तों आपका जो सी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि वायल का जो नियम होता है उसका सूत्र आपका क्या हो, कि वायल का जो नियम का सूत्र है वो दोस्तों आपका क्या होता है? तो दोस्तों नियत ताप पर जो है आपका जो वॉल्यूम होता है आपका प्रेशर के व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। तो भी भी व्युत्क्रमणा व्यू व्युत्क्रमानुपाती प्रेशर, व्यू व्युत्क्रमानुपाती आपका क्या हो जाएगा प्रेशर। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर जो है बिल्कुल करेक्ट है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि साठ मिलीग्राम प्रति लीटर से साठ मिलीग्राम प्रति लीटर से कम सांद्रता वाले डाइस युक्त पानी को आमतौर पर सौम्य माना जाता है। कि 60 मिलीग्राम प्रति लीटर से कम सांद्रता वाले डाइस युक्त पानी को आमतौर पर सौम्य माना जाता है। तो दोस्तों आपका जो calcium carbonate C A C O three को जो है 60 मिलीग्राम प्रति लीटर से कम सांद्रता वाले कैल्शियम कार्बोनेट युक्त पानी को आमतौर पर क्या माना जाता है, सौम्य माना जाता है। तो आपका ऑप्शन जो है कैल्शियम कार्बोनेट जो है बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि सरल लोलक की प्रभावी लंबाई में, सरल लोलक की प्रभावी लंबाई के मापन में प्रतिशत त्रुटि जो है दो प्रतिशत तथा आवर्तकाल के मापन में प्रतिशत त्रुटि एक प्रतिशत हो तो जी के मानव में अधिकतम जो प्रतिशत त्रुटि होगा दोस्तों आपका चार परसेंट होगा। कितना होगा? सरल लोलक की अगर प्रवाही लंबाई में अगर दो प्रतिशत की त्रुटि कर दी जाए और आवर्तकाल के मापन में भी एक प्रतिशत की त्रुटि हो जो हो जाए तो जी के मापन में अधिकतम जो प्रतिशत त्रुटि होगी दोस्तों आपका चार प्रतिशत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि चुंबकीय अनुनाद जो है किस पर आधारित है? आपका जो चुंबकीय अनुनाद है अनुनाद है वो किस पर? एमआरआई स्कैनिंग जो है पूरे शरीर की जांच जिसे होते हैं एमआरआई होता है, एमआरआई स्कैनिंग जो होता है, एमआरआई स्कैनिंग जो है चुंबकीय अनुनाद पर आधारित है। आपका जो चुंबकीय अनुनाद पर आधारित है वो एमआरआई स्कैनिंग। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि अभी केंद्रीय जो बल होता है, अभी केंद्र बल जो है सदैव कार्य करता है किसके तरफ? तो केंद्र की ओर और त्रिज्या के अनुदिश। अभी केंद्रीय बल जो कार्य करता है केंद्र की ओर और त्रिज्या के हमेशा अनुदिश कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है कि सही कथन को आपको छांटना है, सही कथन को अपना आपको जो है छांटिए। तो चाल में केवल परिणाम और वेग में परिमाण एवं दिशा दोनों होते हैं। चाल में केवल परिणाम और वेग में परिमाण एवं दिशा दोनों दोनों होते हैं। तो दोस्तों आपका जो ये सही है, चाल में केवल परिणाम और चाल में केवल परिणाम और वेग में वेग में परिमाण एवं दिशा दोनों होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि यदि प्रक्षेप को प्रक्षेप के वेग को दुगुना कर दिया जाए तो उसका जो अधिकतम परास होगा कितना होगा? यदि प्रक्षेप के वेग को दुगुना कर दे तो उसका जो अधिकतम परास होगा चार गुना हो जाएगा। यदि प्रक्षेप के वेग को दुगुना कर दिया जाए और उसका अधिकतम जो परास हो जाएगा आपका चार गुना हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्न में से किस बीमारी के लिए ट्राइवेलेंट के स्थान पर वाईवेलेंट ओ आर भी देने का निर्णय जो है भारत सरकार ने लिया है। निम्न में से किस बीमारी के लिए ट्राइवेलेंट के स्थान पर वाईवेलेंट O R O R B देने का निर्णय भारत सरकार ने लिया है? तो दोस्तों आपका जो पोलियो नामक बीमारी है उसको दोस्तों ट्राइवेलेंट के स्थान पर कौन सा ओ आर बी देने का निर्णय किया है? वाईवेलेंट ओ आर बी देने का निर्णय जो है किसने किया है? हमारे भारत सरकार ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि परमाणु के परमाणु को उपकोषों को भरने का क्रम जो है नियंत्रित होता है किसके नियम से? कि परमाणु के उपकोषों के भरने का जो क्रम नियंत्रित होता है दोस्तों आपका अपवाह के सिद्धांत के द्वारा। अपवाह के सिद्धांत के द्वारा दोस्तों आपका परमाणु के जो उपकोष में यानी कि इलेक्ट्रॉन के भरने का जो क्रम नियंत्रित होता है अपवाह के नियम द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि क्षैतिज क्षैतिज वृत्त के नियत चाल से क्षैतिज वृत्त के नियत चाल से गतिशील वस्तु के लिए क्या नियत है? कि क्षैतिज जो है क्षैतिज वृत्त के लिए नियत चाल से गतिशील वस्तु के लिए जो नियत है आपका जो गतिज ऊर्जा है वो क्षैतिज वृत्त के नियत चाल से गतिशील वस्तु के लिए क्या है? नियत है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में जो है कौन सा कथन आपका गलत है? निम्नलिखित में कौन सा कथन जो है आपका गलत है? तो दोस्तों ओजोन जो है ऑक्सीजन के दो परमाणुओं द्वारा एक अणु है, ये आपका कथन जो है गलत है कि ओजोन जो है ऑक्सीजन के दो परमाणुओं द्वारा बना एक अणु है, ये बिल्कुल गलत है। तो आपका ऑप्शन ए जो है कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन ए जो कथन बिल्कुल गलत है। सी एच थ्री आपका जो क्वेश्चन है C H three O H जो है किसका रासायनिक सूत्र है? तो दोस्तों C H three O H जो है आपका मेथिल एल्कोहल का सूत्र है। रासायनिक सूत्र किसका है? मेथिल एल्कोहल का। C H three O H जो है आपका मेथिल एल्कोहल का सूत्र है।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि ऑक्जेलिक अम्ल जो है, ऑक्जेलिक अम्ल S two C two S two C two O four में कार्बन की जो संयुक्तता होती है वो कितना है? ऑक्जेलिक अम्ल S two C two O four में कार्बन की संयुक्तता जो है आपका तीन है। कितनी है? कार्बन की संयुक्तता आपका तीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि गुर्दे में उत्पन्न मूत्र जो होता है डैश से होकर मूत्राशय में पहुंचता है जहां उसे संचित किया जाता है। कि गुर्दे में जो उत्पन्न मूत्र होता है डैश से होकर मूत्राशय में पहुंचता है जहां से संचित किया जाता है। तो दोस्तों गुर्दे में उत्पन्न मूत्र जो होता है मूत्रवाहिनी से होकर मूत्राशय में पहुंचता है जहां से संचित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि किस तत्व को रासायनिक विज्ञान में आवारा तत्व की संज्ञा दी गई है? कि किस तत्व को रासायनिक विज्ञान में आवारा तत्व जो संज्ञा दी गई है वो दोस्तों आज का आपका जो हाइड्रोजन गैस है, हाइड्रोजन को आवारा तत्व के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन कर बढ़ते हैं कि किसी तत्व का जो परमाणु भार होता है किसके बराबर होता है? किसी तत्व का जो परमाणु भार होता है तुल्यांक भार गुना संयोगता के बराबर होता है। किसी तत्व का जो परमाणु भार होता है तुल्यांक भार गुना संयोगता भार के बराबर होता है। अगले, अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं कि अब, अब अवरक्त स्पेक्ट्रम जो स्थित है, अवरक्त स्पेक्ट्रम आपका स्थित है सूक्ष्म तरंग तथा दूरदृश्य क्षेत्रों के बीच। आपका जो अवरक्त स्पेक्ट्रम स्थित है सूक्ष्म तरंग तथा दृश्य क्षेत्रों के बीच कौन सी स्पेक्ट्रम स्थित है? अवरक्त, अवरक्त जो स्पेक्ट्रम स्थित है सूक्ष्म तरंग और दृश्य क्षेत्रों के बीच स्थित है। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि मनुष्य की साधारण श्वसन दर जो होती है कितनी होती है? कि मनुष्य की साधारण जो श्वसन दर होती है पंद्रह से अठारह मिनट, यानी कि एक मिनट में पंद्रह से अठारह बार वह सांस लेता है। एक मिनट में पंद्रह से अठारह अठारह बार कौन सांस लेता है? मनुष्य सांस लेता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि वृद्धि हार्मोन, वृद्धि हार्मोन का जो स्रवण होता है किसके द्वारा होता है? वृद्धि हार्मोन का जो स्रवण होता है पिट्यूटरी ग्रंथि के द्वारा होता है। वृद्धि हार्मोन का स्रवण किसके द्वारा होता है? पिट्यूटरी ग्रंथि के द्वारा होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सही युग, सही सुमेलित युग्म का जो है चयन कीजिए। तो दोस्तों आपका जो क्योटो प्रोटोकॉल है जलवायु परिवर्तन है, आपका क्योटो प्रोटोकॉल जो है जलवायु परिवर्तन है, तो आपका ऑप्शन सही जो है बी करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि लैंगर ही हैंस के द्वीप जो इंसुलिन का स्राव करते हैं वो कहाँ पे स्थित होते हैं? कि लैंगर हैंस के द्वीप जो इंसुलिन का स्राव करते हैं वो जो स्थित होते हैं वो आपका पेंक्रियाज अग्नाशय में उपस्थित होते हैं। लैंगर हैंस के द्वीप जो इंसुलिन का इंसुलिन यानी कि हार्मोन का स्राव करते हैं वो कहाँ पे होते हैं? अग्नाशय में होते हैं। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं कि किस हार्मोन द्वारा, किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब जो है, रुधिर दाब आपका बढ़ जाता है। कि किस हार्मोन द्वारा हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाते हैं? तो दोस्तों एड्रीनेलिन के द्वारा आपका हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब जो है बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि बीसीजी का टीका जो नवजात शिशु को कितने दिनों के भीतर लगाना चाहिए? बीसीजी टीका जो होता है नवजात शिशु को कितने दिनों के भीतर लगाना चाहिए? तो दोस्तों आपका छः माह के भीतर लगाना चाहिए। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं कि सर्वाधिक जो क्रियाशील आपका हेलोजन धातु है वो आपका कौन सा है? कि सर्वाधिक क्रियाशील जो हेलोजन है दोस्तों फ्लोरीन जो है सबसे अधिक आपका क्रियाशील हेलोजन है। तो दोस्तों बिहार एसएससी का जो आठवें एपिसोड का था वीडियो अगर समाप्त होता है, अगर दोस्तों ये सेशन आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट सेट में, आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।